भारत की DRDO ने जैसे ही आनाउंस्मेंट किया है कि हम 14-16 दिसंबर के बीच एक मिसाइल का परिक्षण करने वाले हैं चाइना का जासूसी जहाज यांग वांग 6 फिर से इंडिया नोसन में आ रहा है पर चाइना को इससे क्या मिल जाएगा कि वह इंडिया नोसन में आके भारत को अपना ददवा दिखाना चाहता है देखिए चाइना भारती मिसाइलों से इतना डरता है कि चाइना यह जानना चाहता है कि आखिर भारत के पास कितनी पाबार है इसी के देखते हुए DRDO की पूरी परिक्षण पर नजर रखना चाहता है चूंकि चाइना का यांग संसे दूर अस्टेलिया की साइड में गिरेगा इसलिए यांग वांग सिंग अस्टेलिया की दिशा में वहीं पास जाकर DRDO की मिसाइल परिक्षण का बेट करेगा और उससे गिया हुआ मलवा यानि ब्यर्थ पदार ले जाकर उसे रिवर्स इंजिनेरिंग करने की कोशिस करेगा चूंकि इंडियन मिसाइलों में इतना दम होता है कि वह विस्टो भर में एक ख्यादी प्राप्त कर लेती हैं और अपनी मजबूत मिसाइलों के दम से जानी जाती है इसलिए चाइना भी इस तरह मिसाइल को डिवलप करना चाह करता है पिछली बार जब चाइना अपने यांग वांग सिक्स को लेकर इंडिया नोसन में आया था तर डियार्डियों ने अपना प्रोग्राम ही कैंसिल कर दिया था पर अपकी बार डियार्डियों को क्या फिर से प्रोग्राम कैंसिल कर देना चाहिए या फिर हमारे कहने और DRDO को अपनी मिसाल का परिक्षण चाइना की यांग वांग 6 पर ही कर देना चाहिए जिससे चाइना का यांग वांग 6 नेस्तो नाबूत हो जाए आपका इस बारे हम क्या कहना कमेंट में जरूर बताएगा जहन